Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले TV18 Broadcast Ltd के बारे में। तो ये शेयर मेरे portfolio में काफ़ी टाइम पहले था, लॉन्ग टर्म के लिए था। तो इसमें मेरी जर्नी किस तरीके की रही है, मेरे रिटर्न्स किस तरीके के रहे हैं, सभी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। और आगे के लिए शेयर कैसा होने वाला है और किस तरीके का ये आपको रिटर्न्स दे सकता है, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, बात करने वाला हूँ। तो video एंड तक देखो और video अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सबसे पहले यहाँ पर TV18 broadcast यहाँ पर आपको नज़र आएगा इसका ये विकिपीडिया, और जहाँ पर इसके बारे में थोड़ी डिटेल बताई हुई है, ठीक है। तो ये network 18 ग्रुप की कंपनी है, रिलायंस इंडस्ट्री इसके पेरेंट्स है, फाउंडर इसके राघव बहल। 6 जून 2005 को ये फाउंडेड है, मुंबई हेडक्वार्टर है इसका। और फिलहाल यहाँ पर TV18 broadcast NSE का प्राइस 36 का चल रहा है, चार साढ़े चार परसेंट के ऊपर ये मूवमेंट दिखाया है 4 नवंबर को, ठीक है। और ये कंपनी के अंदर कौन सी कौन सी सब्सिडरीज है यहाँ पर आप देख सकते हो। Viacom 18, ETV networks, digital 18 media, IBN Lokmat news, IBN 18 media and software, I news dot com, IBN 18 Mauritius, RVT media private limited, इतने सारे हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर थोड़ी डिटेल हमने देख ली है। और ये कंपनी इन्वेस्टमेंट के हिसाब से कैसी है, ठीक है, तो ये हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर TV18 broadcast का मनी कंट्रोल साइट देख लेते हैं, जहाँ पर हमको पूरी डिटेल में पता चल जाएगा कि कंपनी का बिजनेस से लेके सारी चीज़ें हम यहाँ पर देख लेंगे कि फंडामेंटली कंपनी कैसी है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसका प्राइस देखते हैं, और फिलहाल इसका प्राइस और बाकी डिटेल्स भी यहाँ पर हम देखते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर इसका जो प्राइस है लगभग 36 का प्राइस है, ठीक है। और ये इसका लो रहा है लगभग, यहाँ पर दिखा देता हूँ, तो इसका लो रहा है यहाँ पर ये 34.50, यानी ये लो के आसपास ही है थोड़ा, और हाई जो है इसका 82 का है। तो ये लो के आसपास आपको नज़र आ रहा है, यानी ये काफ़ी गिरावट दिखाया है इसने पूरे एक साल के अंदर। तो ये अभी भी मौका है ठीक है, तो मौका है, लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए आगे की बात है ये, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे इसका स्वॉट एनालाइज, इसमें स्ट्रेंथ वीकनेसेस क्या है, तो इसमें सात स्ट्रेंथ है, जिसमें ये बता रहा है कि इसका प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है, जनरेट कर रहा है, आरओसी काफ़ी अच्छा है लास्ट दो साल से, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड काफ़ी अच्छा है, इम्प्रूव कर रहा है, तो ये चीज़ अच्छी है। और वीकनेसेस की बात करेंगे तो नौ वीकनेस है इसके अंदर। नौ वीकनेसेस में इस बता रहा है कि MACD cross over below signal line, तो ये डाउन साइड की तरफ जा रहा है, ऐसा ये बता रहा है, ठीक है। और अपॉर्चुनिटी की बात करेंगे तो तीन अपॉर्चुनिटी यहाँ पर नज़र आ रही है, जिसमें इसका पी काफ़ी अच्छा है, ऐसा ये बता रहा है तीन साल और पाँच साल के मुकाबले, ठीक है। और यहाँ पर हम देखेंगे पी काफ़ी एवरेज में है, काफ़ी अच्छा है, और ईपीएस ख़राब है इसका, पीबी रेशियो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और डिविडेंड तो फ़िलहाल ये कंपनी देती नहीं है। अगर हम इसके एडवांस चार्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर मेरी जर्नी भी साथ में आपको दिखा दूंगा ये चार्ट के अंदर, ठीक है। तो ये शेयर में मेरी इन्वेस्टमेंट का कब से थी ये मैं सबसे पहले बता देता हूँ, क्योंकि आपको समझ आ जाए कि लॉन्ग टर्म में ये शेयर ने किस तरीके के रिटर्न दिए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मेरी बाइंग प्राइस कब की थी, तो देखो लॉन्ग टर्म की तरफ मैंने हमेशा मेरे जो पुराने वीडियोस मैंने डाले हैं जो लॉन्ग टर्म से प्रॉफिट लिए है, उसमें मैंने बताया कि लॉन्ग टर्म मैंने 2017 में स्टार्ट किया था। तो लॉन्ग टर्म के लिए मैंने इन्वेस्टमेंट के लिए ऑलरेडी मैं 2014 से मार्केट में इन्वेस्टेड हूँ, लेकिन लॉन्ग टर्म की तरफ मैं कब गया तो 2017 के टाइम पे। तो यहाँ पर 2017 यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है। तो 2017 के टाइम पे प्राइस क्या था ये इम्पोर्टेंट है, तो वो प्राइस भी मैं आपको बता देता हूँ। तो एग्जैक्ट मैंने तीन फरवरी 2017 में मैंने एंट्री की थी ये शेयर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर ये फरवरी है, ठीक है, और तीन फरवरी 2017 में मेरी लगभग इसमें एंट्री रही है। एग्जैक्ट एंट्री मेरी यहाँ पर 40 के आसपास है, थर्टी नाइन पॉइंट ट्वेंटी के ऊपर है, 27 के ऊपर है, तो ये प्राइस है, ठीक है। तो एवरेज प्राइस इतना है, तो उसके ऊपर मेरा लगभग समझ लो 40 के आसपास का मेरा बाइंग है। यहाँ पर हाई भी देख लो ये मंथ का, तो लगभग ये 40 का प्राइस है, ठीक है। तो उसके बाद ये शेयर देखो लेने के बाद ऐसा नहीं हुआ कि गिरा, इसके बाद अच्छा इसने मूवमेंट दिखाया और ये शेयर यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा ये बढ़ गया। और 2018 तक, 2 अप्रैल 2018 तक इसने एक अच्छा हाई बनाया था, 70 रुपीज़ तक ये गया था, 70 तो 40 का तीस रुपये बढ़ के आ रहा था, यानी एटी नाइन्टी परसेंट में प्रॉफिट में था, तो यहाँ पर मेरा डिसीज़न सही था। लेकिन इसको लॉन्ग और लॉन्ग करने के चक्कर में ये शेयर ने यहाँ पर दिखा देता हूँ, ये है, होता है, ठीक है। बीस ये कोविड की वजह से किसी को नहीं पता, लेकिन यहाँ पर देखो उसके बाद काफ़ी गिरावट आई और ये एकदम से नहीं आई है, तो यहाँ पर अठारह के बाद ये गिरना ही चालू किया ये शेयर ने, ठीक है। तो यहाँ पर आपको प्राइस नज़र आएगा इसका, जो दो मार्च का यहाँ पर प्राइस नज़र आ रहा है, लगभग इसने ग्यारह या बारह के आसपास का लो बनाया। तो लो यहाँ पर हम बारह का पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो ये लो और मेरा प्राइस था लगभग चालीस, तो लगभग ये सेवेंटी परसेंट का लॉस है, सेवेंटी परसेंट ये लॉस ये शेयर ने मुझे दिखा रहा था। देखो जहाँ पर एटी नाइन्टी परसेंट का प्रॉफिट था वहाँ से ये लॉस में कन्वर्ट हो गया। तो ये होता है कभी-कभी लॉन्ग टर्म में नुकसान। तो ये चीज़ भी मैं आपको मेरे एक्सपीरियंस के साथ, मेरे जर्नी के साथ बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो ये बताने का, ये शेयर ऐसे डालने का मतलब यही होता है कि ऐसा भी किसी के साथ हो सकता है। तो उसके बाद मैंने क्या करता हूँ कि यार ये चलो मैंने जो हाथ का प्रॉफिट था वो छोड़ दिया, छूट गया हाथ से, तो इस वजह से मैंने बाद में जो भी अच्छा खासा प्रॉफिट होता है उसको मैं बुक कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये शेयर को मैंने फिर से काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटीज़ में ख़रीदना चालू किया जब अकरा ग्यारह बारह के प्राइस पे था, ठीक है। तो ग्यारह बारह के प्राइस पे भी मैं काफ़ी क्वांटिटीज़ इसकी ख़रीदा और उसके बाद ये शेयर को मैंने पाँच जून दो हज़ार बीस जून में इसको मैंने बेच दिया है। पाँच जून दो हज़ार बीस यहाँ पर थोड़ी सी मूवमेंट इसने दिखाई, ये जून में अच्छा खासा बढ़ गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये लगभग इकतालीस के आसपास ये आ गया था, तो मैंने इसको बेचा कितने में, ठीक है। तो मैंने इसको बेचा पच्चीस रुपये पे, पच्चीस पे बेच के भी मैं प्रॉफिट में क्यों, देखो फोर्टी का प्राइस था लेकिन मैं पच्चीस में बेच के प्रॉफिट में इसलिए हुआ क्योंकि ये ग्यारह के भाव पे भी मैंने काफ़ी क्वांटिटीज़ खरीदी, उसके बाद भी काफ़ी क्वांटिटीज़ खरीदते गया मैं और लगभग लगभग मेरा एवरेज प्राइस काफ़ी अच्छा आ गया था। उसकी वजह से लगभग मैंने इसमें भी ट्वेंटी वन परसेंट जो मेरा मिनिमम टारगेट मैंने बाद में रखना चालू किया कि मिनिमम इतना परसेंटेज तो लूँ, ठीक है। जो बड़े बड़े इन्वेस्टर मिनिमम एनुअल जो उनके एनुअल रिटर्न होते हैं इतने ही होते हैं, बड़े से बड़े इन्वेस्टर का आप गूगल कर लो, वो अठारह से बीस परसेंट का जो उनका क्राइटेरिया होता है एनुअल रिटर्न आप उतना लेना चाहिए, ठीक है, तब आपका पोर्टफोलियो काफ़ी अच्छा जाएगा। तो यहाँ पर ये शेयर से मैंने ले लिए और उसके बाद मैं हर एक शेयर से मिनिमम इतना ही लेता हूँ, या एक साल होल्ड किया तो एक साल में इतना लेना ही लेना है, या उससे पहले भी रिटर्न्स मिल जाते हैं या उससे ज़्यादा भी मिल जाते हैं, मैं रिटर्न्स ले लेता हूँ, ठीक है, अगर प्रॉफिट दिखता है तो। ये लॉस फिर से आने का वेट नहीं करता। तो ये मेरी फ़िलहाल स्ट्रैटेजी है और इससे काफ़ी फ़ायदा भी हुआ है और बहुत सारे शेयर्स के वीडियो मैंने डाले भी है मेरे चैनल पे और इसी से काफ़ी अच्छा पोर्टफोलियो भी क्रिएट हो जाता है।
ठीक है। और कोई कोई शेयर्स अभी भी लॉन्ग टर्म के लिए मैंने होल्ड करके रखे हैं और उसमें काफ़ी बेटर रिटर्न्स अभी भी चल रहे हैं, ठीक है। उसमें भी अगर लगता है तो मैं उसमें से भी फटाफट निकल के अच्छा खासा प्रॉफिट ले लूँगा। तो ये यहाँ पर ये मेरी जर्नी ये शेयर में थी, लेकिन इसके आगे अभी ये शेयर में इन्वेस्ट करना है तो क्या फ़ायदा है क्या नुकसान है यहाँ पर हम देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो गवर्नमेंट का भी पेंशन फंड का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है 3.28, तो ये बिग शार्क है। और यहाँ पर देखो ये कंपनी ने रिटर्न्स जो है इसके 46% सिर्फ तीन साल में दिए, बाकी इसके रिटर्न्स काफ़ी ख़राब है। एक साल वाई टी डी तीन महीना एक महीना और वन वीक के सिर्फ साढ़े चार परसेंट है, ठीक है। तो फिलहाल ये शेयर ने कोई अच्छे रिटर्न्स पूरे एक साल के अंदर दिए नहीं है, ठीक है। और अगर हम देखेंगे यहाँ पर एक न्यूज़ है जो फ़िलहाल एटीन अक्टूबर का है, जो इसका जो सेल है अच्छा बारह तेरह परसेंट बढ़ा है ईयर ऑन ईयर, यानी सितंबर टू सितंबर, ठीक है। तो अच्छा खासा ये सेल्स बढ़ चुका है ये बता रहे हैं, और हंड्रेड परसेंट बाइंग का यहाँ पर ये लोग रिकमेंड कर रहे हैं। और अगर हम देखेंगे इसका ये पुराने ब्रोकर के रिकमेंडेशन है 2019 के, जो अभी फ़िलहाल काम नहीं आने वाले, ठीक है। और यहाँ पर इसके फाइनेंशियल्स देख लेते हैं, जो फाइनेंशियल यहाँ पर चार्ट में हमको नज़र आ रहे हैं कि चार्ट वाइज ये कैसे है। तो 2018 से काफ़ी अच्छा सेल बढ़ा, उसके बाद भी थोड़ा अच्छा बढ़ा, फिर उसके बाद गिरावट हमको देखने मिली, ठीक है। तो उसके बाद फिर से अच्छी मूवमेंट अपसाइड देखने मिला, तो सेल्स अच्छे हैं इसके। प्रॉफिट की बात करते हैं तो चलो प्रॉफिटेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। देखो लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आई हुई है और यहाँ पर आपको प्रॉफिट ही नज़र आ रहा है, ठीक है। तो प्रॉफिट में है कंपनी, काफ़ी अच्छी बात है। तो प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज में इन्वेस्टमेंट होना ज़रूरी होता है। देखो यहाँ पर ये सिक्सटी परसेंट का यहाँ पर कंपनी ने प्रमोटर की होल्डिंग है, काफ़ी अच्छी बात है ये। और यहाँ पर आपको नज़र आएगा ये ग्रीन नज़र आ रहा है, यानी ये जो आपको नज़र आ रहा है एफ I S की होल्डिंग है, दस टका के आसपास एफ I S भी यहाँ पर इन्वेस्टेड है और पब्लिक का भी इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा यहाँ पर नज़र आ रहा है ट्वेंटी एट परसेंट का। और एक टका यहाँ पर डी I Z, एक डेढ़ टका डी I Z जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स है, तो सभी का इसके अंदर इन्वेस्टमेंट है। और प्रमोटर का फिलहाल तो काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट यहाँ पर ये शेयर के अंदर है, ठीक है। और यहाँ पर अगर देखेंगे TV18 broadcast, यहाँ पर स्क्रीनर पे क्या बता रहा है, तो स्क्रीनर पे यहाँ पर हम दो डेटा देख लेते हैं जो आर ओ सी आर ओ ई बता रहा है, तो काफ़ी अच्छा है ये, कोई ख़राब यहाँ पर डेटा यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड काफ़ी अच्छा है। और प्रॉज एंड कॉन्स की बात करेंगे तो यहाँ पर स्टॉक का C A G R profit growth काफ़ी अच्छा है, डेटर्स डे इम्प्रूव्ड बता रहा है, ये भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और यहाँ पर रिपीटेड प्रॉफिट कर रही है लेकिन ये डिविडेंड देती नहीं है, ये चीज़ एक ख़राब बता रहा है। और टैक्स रेट सीम्स लो, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। और ये कंपनी रिटर्न ऑन इक्विटी ख़राब है, ज़्यादा ख़राब नहीं है लेकिन दस टका तो देती है, तो ये कम ही है, इस वजह से ख़राब बता रहा है। और कंपनी पे थोड़ा लोन भी ज़्यादा है, ठीक है। क्या company company might be capitalising the interest cost, यहाँ पर इसका मतलब है कि थोड़ा कंपनी पे लोन भी ज़्यादा है। और अगर हम देखेंगे इसका कंपैरिजन करेंगे तो फ़िलहाल ये सेक्टर के अंदर ये छठे नंबर पे आ रही है, क्योंकि इसका मार्केट कैपिटल के वजह से, ठीक है, छः हज़ार दो सौ चौदह करोड़ का मार्केट कैपिटल है इसका। और क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करेंगे तो देखो क्वार्टरली रिजल्ट्स में कंपनी 1100 करोड़ से कंपनी 1400 करोड़ तक सेल बढ़ गया है, तो इतना कोई ग्रोथ हमको देखने नहीं मिला क्वार्टरली बेस पे। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करेंगे तो नौ टक्का से यहाँ पर तीन टक्का मार्जिन बचने लगा है, यहाँ पर एक्सपेंसेस ज़्यादा हो गए, तो ये चीज़ थोड़ी ख़राब यहाँ पर नज़र आ रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट थोड़े गिरते हुए नज़र आ रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो ये नेगेटिव चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है, ठीक है, क्वार्टरली बेस पे। अगर हम देखेंगे इसके नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट स्टार्टिंग में थोड़ा अच्छा था, लेकिन अभी फ़िलहाल नेट प्रॉफिट 10 करोड़ का रह गया है, तो प्रॉफिटेबिलिटी थोड़ी कम हो गई है एक्सपेंस होने की वजह से। अगर प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा 2011 से लेकर 2022 तक 809 करोड़ से लेके साढ़े पाँच हज़ार करोड़ तक कंपनी ने सेल किया है, तो सेल्स काफ़ी अच्छा हुआ है। लेकिन यहाँ पर अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करेंगे पाँच टका से लेके बारह टका तक कंपनी ने यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, आ, मिल रहा है, तो लेकिन थोड़ा बहुत ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कम हुआ है। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, स्टार्टिंग में कंपनी लॉस कर रही थी, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर कंपनी 926 करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट कर रही है, तो प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती हुई नज़र आ रही है अगर ईयर टू ईयर देखा जाए तो, ठीक है। अगर ये स्टॉक का सी ए जी आर देखा जाए तो दो टक्का दस साल के हिसाब से रिटर्न दे रहा है, तो ये काफ़ी कम है और काफ़ी ख़राब रिटर्न है। पाँच साल से तो चार परसेंट माइनस में चल रहा है, तो ये भी चीज़ ख़राब है। तीन साल से चौदह परसेंट सालाना दे रहा है, तो ये थोड़ा बहुत ठीक है तीन साल के रिटर्न, लेकिन एक साल में तो सोलह परसेंट गिरा है, ठीक है। और बैलेंस शीट की बात करेंगे तो बैलेंस शीट में यहाँ पर आपको नज़र आएगा कंपनी की बोरोविंग 500 करोड़ से लेके अभी 1400 करोड़ तक है, तो कंपनी की बोरोविंग थोड़ी बढ़ गई है, कंपनी ने कर्जा ज़्यादा उठा लिया है, ठीक है। और रिजर्व में कंपनी के पास फिर भी पैसा ज़्यादा है, तो रिजर्व कंपनी का अच्छा है, ये भी चीज़ अच्छी है। अगर यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखो एफ I S की होल्डिंग थोड़ी स्ट्रांग है, लेकिन उन्होंने बेचते हुए आई है। डी आईज यहाँ पर देखो थोड़ा उन्होंने भी बेचा हुआ है, और गवर्नमेंट का थोड़ा यहाँ पर उन्होंने भी थोड़ा बेचा है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा हल्का सा है। और पब्लिक यहाँ पर देख सकते हो, पब्लिक की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट बढ़ चुकी है। और अगर टिकर टेप की बात करेंगे तो टिकर टेप में यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, फिलहाल यहाँ पर इसका इंट्रिंसिक वैल्यू का डेटा यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो अदर चीज़ें हैं, इसका R O E versus F D ये यहाँ पर नेगेटिव बता रहा है, ठीक है। और रिटर्न ऑन इक्विटी इतना अच्छा नहीं है वर्सेस एफ डी के, डिविडेंड रिटर्न भी देता नहीं है, ठीक है। और एंट्री पॉइंट के हिसाब से देखा जाए तो फ़िलहाल अभी गुड लग रहा है क्योंकि अभी डाउन पे मिल रहा है हमको। नो रेड फ्लैग, यानी आगे यहाँ पर कंपनी में कोई डरने की बात नहीं क्योंकि ये सेफ है, एजीएम लिस्ट और जीएसएम लिस्ट में नहीं है, इस वजह से एसीएम एएसएम लिस्ट और जीएसएम लिस्ट में नहीं होने की वजह से ये कंपनी में इन्वेस्ट करने में कोई ख़तरा नहीं है, ठीक है। और अगर हम देखेंगे इसके मैक्स के रिटर्न, तो मैक्स में देखो आप ये कंपनी में लगभग लगभग यहाँ पर इन्वेस्टेड रहते तो आपका फंड का पूरा लॉस हो जाता। अगर एक लाख का यहाँ पर आपको 57% आप माइनस में रहते, यानी आपका जस्ट फोर्टी सेवन पर फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ बन जाता, तो ये रिटर्न्स काफ़ी ख़राब होते हैं, ठीक है। तो इतना ये ख़राब रिटर्न इसने ये शेयर ने दिया है लॉन्ग टर्म में, तो इसलिए ये शेयर में देखो लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसने अच्छे रिटर्न दिए नहीं, लेकिन आगे फ्यूचर में इसके प्रॉफिटेबिलिटी की वजह से अगर ये लॉन्ग टर्म में और भी अच्छे रिटर्न दे तो फिलहाल अपॉर्चुनिटी भी है। और पहले तो इसके साथ रिलायंस जुड़ा नहीं था, रिलायंस का नाम नहीं था, लेकिन अभी फ़िलहाल इसके साथ रिलायंस का नाम भी है, तो आगे ये अच्छे रिटर्न्स भी दे सकता है और लॉन्ग टर्म में और भी रिटर्न्स इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये ऐसा मुझे लग रहा है। लेकिन बाकी आपकी मर्ज़ी होती है इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं। यहाँ पर मेरा पर्सनल अभी इन्वेस्टमेंट नहीं है क्योंकि ये शेयर में से मैं निकल चुका हूँ, लेकिन मैं मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। तो फ़िलहाल अभी के लिए ये शेयर में पी वाइज देखा जाए तो ये शेयर में बाई कर सकते हैं और डाउन साइड वाइज देखा जाए तो ये शेयर रिटर्न्स दे सकता है क्योंकि अभी भी डाउन में मिल रहा है। लॉन्ग टर्म में और भी रिटर्न्स अच्छे हो सकते हैं क्योंकि अगर ये शेयर और सेल इसी तरह करते जाए, प्रॉफिटेबिलिटी इसी तरह करते जाए तो लॉन्ग टर्म में भी काफ़ी बेहतर रिटर्न्स निकल सकते हैं। तो फिलहाल वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.